दोस्तों, Prabhas की फिल्म Salaar से लेकर शाहरुख खान की फिल्म Dunki और रणबीर कपूर की फिल्म Animal ने Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई की और तीनों ही फिल्में Box Office पर लगातार काफी जबरदस्त कलेक्शन कर रही। लेकिन आज हम बात करेंगे इन तीनों फिल्मों के आज के और अभी तक के टोटल Box Office Collection के बारे में और आपको बताएंगे आखिर आज के Box Office Collection के मामले में कौन सी फिल्म ने मारी Box Office पर बाजी और कौन बना इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार, Prabhas, शाहरुख खान या फिर रणबीर कपूर। वहीं कौन सी फिल्म बनी दो हजार तेईस की इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म और कौन सी हो चुकी है फ्लॉप। तो दोस्तों, ये सब जानने से पहले आप रणबीर कपूर की फिल्म Animal, शाहरुख खान की फिल्म Dunki और Prabhas की फिल्म Salaar में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म, अभी नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल Collection Tag को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं रणबीर कपूर की फिल्म Animal के Box Office Collection और अभी तक के टोटल रिकॉर्ड के बारे में। जैसे कि आप सभी को बताएं, Animal फिल्म को Box Office पर रिलीज होने के पहले ही काफी ज्यादा क्रेज देखने को मिला था और काफी बड़ी एक्शन फिल्म होने की वजह से फिल्म को Box Office पर पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया, क्योंकि संदीप रेड्डी वांगा के डायरेक्शन में बनने की वजह से और सिर्फ 100 करोड़ रुपए का बजट होने के बावजूद फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स का 4.5 स्टार रिव्यू मिला और काफी कम स्क्रीन पर रिलीज होने के कारण माना जा रहा था फिल्म Box Office पर कोई बड़ी ओपनिंग नहीं कर पाएगी। लेकिन फिल्म के कंटेंट में दम होने की वजह से फिल्म ने अपने पहले ही दिन Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाया और हिंदी Box Office से लेकर वर्ल्ड वाइड Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग की। इसी के साथ रणबीर कपूर इसी के साथ Animal फिल्म रणबीर कपूर के करियर की अब तक की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म भी बनी। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो माना जा रहा था फिल्म अपने पहले हफ्ते Box Office पर काफी अच्छी कमाई कर सकती है और ऐसा सही साबित हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ही हिंदी Box Office पर 300 करोड़ रुपए से ज्यादा का आंकड़ा पार किया। वहीं film world wide box office पर भी पाँच करोड़ रुपए से ज्यादा की धमाकेदार कमाई करने में कामयाब हुई, जिस वजह से फिल्म के दूसरे, तीसरे और चौथे हफ्ते के Box Office Collection में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली। और अगर फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो फिल्म को अभी तक Box Office पर रिलीज हुए आज लगभग इकतीस दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक Animal फिल्म आज भी Box Office पर काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाते हुए संडे को काफी बड़ा रिकॉर्ड बना रही और इकतीसवां दिन होने के बावजूद फिल्म का आज का इंडियन Box Office Collection लगभग एक करोड़ दस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा, जिससे फिल्म का अभी तक का टोटल ऑल ओवर इंडिया का Box Office Collection रिकॉर्ड तोड़ रहते हुए पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार करेगी। वहीं film world wide box office पर भी रिकॉर्ड तोड़ कमाई करेगी और वर्ल्ड वाइड Box Office पर इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में शामिल होते हुए आठ सौ पिचासी करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर लेगी। लेकिन अगर इस फिल्म से इस एपिसोड की दूसरी फिल्म Dunki का कंपेयर करें तो Dunki फिल्म भी इस साल की बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक थी, क्योंकि इस फिल्म में पहली बार राजकुमार हिरानी और शाहरुख खान एक साथ काम करने वाले थे और इन दोनों का ही कॉम्बिनेशन देखकर माना जा रहा था फिल्म Box Office पर रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनाएगी, क्योंकि फिल्म का बजट सिर्फ एक सौ बीस करोड़ रुपए ही था। लेकिन फिल्म के कंटेंट में दम होने की वजह से इस फिल्म को भी पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग 4.5 स्टार रिव्यू दिया। लेकिन शाहरुख खान की फिल्म Dunki को लेकर इतना कुछ खास ज्यादा बज़ देखने को नहीं मिला, जिस वजह से फिल्म अपने पहले दिन उम्मीद के मुताबिक काफी कम कमाई कर पाई। वो फिल्म ने अपने पहले दिन हिंदी Box Office पर सिर्फ उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए ही कमाए, जिस वजह से फिल्म का पहले दिन का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन भी उम्मीद के मुताबिक थोड़ा कम रहा। लेकिन इस कैटेगरी की फिल्म होने के बावजूद फिल्म ने अपने पहले दिन ठीक ठाक प्रदर्शन करते हुए अट्ठावन करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं माना जा रहा था फिल्म अपने पहले हफ्ते भी Box Office पर काफी जबरदस्त कमाई करेगी और फिल्म Box Office पर कई बड़े रिकॉर्ड अपने बना लेगी। लेकिन इसके बावजूद फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने बजट को तो आसानी से रिकवर कर लिया, लेकिन इसके बावजूद फिल्म ने अपने पहले हफ्ते उम्मीद के मुताबिक थोड़ी कम कमाई की, क्योंकि फिल्म का पहले हफ्ते का हिंदी कलेक्शन सिर्फ एक सौ बावन करोड़ एक लाख रुपए के ही आसपास रहा। लेकिन फिल्म ने वर्ल्ड वाइड Box Office पर ठीक ठाक पकड़ बनाए रखी और ओवरसीज Box Office पर शाहरुख खान की तगड़ी फैन फॉलोइंग होने की वजह से Dunki film world wide box office पर तीन सौ पाँच करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई। वहीं अगर फिल्म के दूसरे हफ्ते के अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो शाहरुख खान की फिल्म Dunki को लेकर माना जा रहा था फिल्म अपने दूसरे हफ्ते के ग्यारहवें दिन यानी आज Box Office पर काफी बड़ी जंप पाएगी और हो सकता है संडे होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में लगभग तीस से चालीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिले और यह लगभग सही साबित हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने ग्यारहवें दिन Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाया और हिंदी Box Office पर आज संडे को ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म का आज का कलेक्शन लगभग तेरह करोड़ रुपए से भी ज्यादा हो सकता है और हो सकता है फिल्म आज वर्ल्ड वाइड Box Office पर भी काफी अच्छी पकड़ बनाकर रखी और वर्ल्ड वाइड Box Office पर रिकॉर्ड तोड़ आंकड़ा पार करते हुए इक्कीस करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली, जिससे शाहरुख खान की फिल्म Dunki का अभी तक का ग्यारह दिनों का total Hindi box office collection एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए से भी ज्यादा हो जाएगा और उम्मीद है फिल्म कल तक दो सौ करोड़ के क्लब में भी शामिल हो जाए। लेकिन फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन उम्मीद के मुताबिक और भी ज्यादा रहेगा और film world wide box office पर काफी अच्छा कलेक्शन करते हुए लगभग तीन सौ सत्तर करोड़ रुपए से भी ज्यादा की धमाकेदार कमाई कर लेगी और film world wide box office पर अपने बजट से लगभग तीन गुना से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हो जाएगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की आखिरी और Prabhas की फिल्म Salaar के बारे में, जैसे कि आप सभी को पता है Salaar फिल्म में आपको Prabhas के साथ काफी ज्यादा मल्टी स्टार कास्ट देखने को मिले थे और चार सौ करोड़ रुपए की बिग बजट में फिल्म बनाई जाने की वजह से फिल्म को लेकर Box Office पर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। लेकिन Prabhas जैसे बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद फिल्म को Box Office पर सात हजार स्क्रीन से ही मिली, क्योंकि फिल्म को लेकर उम्मीद की जा रही थी फिल्म दस हजार से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज हो सकती है। लेकिन फिल्म की कहानी ठीक ठाक होने की वजह से और प्रशांत नील का डायरेक्शन ऑडियंस को ठीक ठाक पसंद आने की वजह से फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म को लेकर काफी ज्यादा नेगेटिव पब्लिसिटी देखने को मिल सकती है और हो सकता है फिल्म का पहले दिन का ओपनिंग डे कलेक्शन कुछ खास नहीं हो। लेकिन इसके बावजूद Salaar फिल्म ने अपने पहले ही दिन हिंदी Box Office से लेकर सभी लैंग्वेज में इंडियन Box Office पर काफी बड़ा रिकॉर्ड बनाया और डे वन में all over Indian box office पर नब्बे करोड़ सत्तर लाख रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन किया। वहीं फिल्म का पहले दिन का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन रिकॉर्ड तोड़ सामने आया और Salaar फिल्म इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली ओपनर फिल्म बनते हुए एक सौ करोड़ सत्तर लाख रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई, जिस वजह से फिल्म का दूसरे और तीसरे दिन का Box Office Collection उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा रहा। और फिल्म ने अपने दूसरे दिन सैटरडे और तीसरे दिन संडे को Box Office पर काफी बड़ी जंप पाई। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल Box Office Collection की बात करें तो Prabhas की फिल्म Salaar के पहले हफ्ते के कलेक्शन में उम्मीद के मुताबिक काफी बड़ी जंप देखने को मिली और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ही हिंदी Box Office पर काफी अच्छी कमाई करते हुए चौरानवे करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म का पहले हफ्ते का हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम लैंग्वेज का all over Indian box office collection भी ठीक ठाक रहा और इंडियन Box Office पर फिल्म दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हुई, जिस वजह से फिल्म को लेकर माना जा रहा था film world wide box office पर सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी और यह लगभग सही साबित हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले हफ्ते वर्ल्ड वाइड Box Office पर ग्रॉस में काफी अच्छी कमाई की और लगभग 503 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का धमाकेदार कलेक्शन किया। इसी के साथ फिल्म के दूसरे हफ्ते यानी आज के Box Office Collection में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिल रही और फिल्म लगातार दूसरे हफ्ते भी Box Office पर काफी धमाकेदार कमाई कर रही, क्योंकि माना जा रहा था फिल्म आज संडे को Box Office पर काफी बड़ी जंप पाएगी, क्योंकि Salaar फिल्म के आज के हिंदी Box Office से लेकर सभी लैंग्वेज के इंडियन Box Office Collection में भी काफी अच्छी पकड़ देखने को मिली और आज Box Office पर काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाते हुए Salaar फिल्म का आज का ग्यारहवें दिन का हिंदी Box Office Collection लगभग ग्यारह करोड़ पच्चीस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। वहीं फिल्म सभी लैंग्वेज में all over Indian box office पर और भी ज्यादा कमाई करेगी और लगभग सत्रह करोड़ पचास लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर लेगी। और क्रिटिक्स को भी उम्मीद है फिल्म का आज का world wide box office collection काफी धमाकेदार रहते हुए इकतीस करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार कर दे, जिस वजह से Prabhas की फिल्म Salaar का अभी तक का total Hindi box office collection एक सौ तेईस करोड़ रुपए से भी ज्यादा हो जाएगा। वहीं फिल्म अभी तक टोटल सभी लैंग्वेज में all over Indian box office पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करते हुए तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए से भी ज्यादा की जबरदस्त कमाई कर लेगी। लेकिन फिल्म का world wide box office collection देखने लायक रहेगा और वर्ल्ड वाइड Box Office पर इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में शामिल होते हुए लगभग पाँच सौ इकहत्तर करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब हो जाएगी। तो दोस्तों आज के Box Office Collection के मामले में तो शाहरुख खान की फिल्म Dunki का कलेक्शन रहा ज्यादा, लेकिन life time total box office collection के मामले में रणबीर कपूर की फिल्म Animal ने मारी बाजी, जिस वजह से रणबीर कपूर बने इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार और Animal बनी इस साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। लेकिन अगर आपने इन तीनों फिल्मों को देखा है तो आप इन तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे दो हजार तेईस के इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म? Prabhas की फिल्म Salaar को, शाहरुख खान की फिल्म Dunki को या रणबीर कपूर की फिल्म Animal को? और कौन से सुपरस्टार को कहोगे इंडिया का Box Office का रियल सबसे बड़ा सुपरस्टार, शाहरुख खान को, Prabhas को या रणबीर कपूर को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर, Collection Tag को भी सब्सक्राइब को बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें।